हेलो दोस्तों, आज हम शेयर रेसिपी में बनाएँगे Rajma ki sabji, जो बहुत ही सिंपल तरीके से बनेगा और खाने में स्वादिष्ट भी लगेगा। तो चलिए Rajma ki sabji बनाना शुरू करते हैं। Rajma ki sabji बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप राजमा को सात आठ घंटा के लिए भिगो कर छोड़ दिए थे। आप चाहे तो रात भर भिगो कर भी छोड़ सकते हैं। और ये अच्छे से फूल गया है और इसका पानी निकाल दी हूँ। अब इसे एक कुकर में हम बॉयल होने के लिए रख देंगे। एक कप राजमा के लिए यहाँ पर मैं दो कप पानी डाल दे रही हूँ। ये दो कप पानी हो गया। आधा चम्मच नमक डाल देंगे और कुछ खड़े मसाले डालेंगे। ये दालचीनी का एक छोटा टुकड़ा डाल देंगे। बड़ी इलायची क्रश करके डाल देंगे। दो लौंग डालेंगे और एक चम्मच ऑयल डाल देंगे और कुकर को बंद करके गैस पे रख देंगे बॉयल होने के लिए और चार से पाँच सीटी लगवा लेंगे इसमें। ये पांचवा सीटी लग चुका है, अब हम इसे उतार लेंगे। कढ़ाई गरम होने के लिए रख दिए हैं, कढ़ाई गरम हो गया है। अब हम इसमें थ्री टेबल स्पून सरसों का तेल ले लेंगे। आप चाहे तो कोई सा भी तेल ले सकते हैं। तेल गरम होने के बाद हम इसमें वन टी स्पून जीरा डाल देंगे और जीरा को थोड़ा फ्राई कर लेंगे। जीरा फ्राई होने के बाद हम इसमें एक तेज़पत्ता डालेंगे, दो लाल मिर्च डालेंगे, तीन प्याज को बारीक चॉप करके ले लिए हैं और ब्राउन होने तक प्याज को भूनेंगे। प्याज ब्राउन हो गया है, अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। दो टमाटर को बारीक चॉप कर लिए हैं और इसे भी डाल देंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन को कूट करके ले ली हूँ और प्याज टमाटर के साथ इसे भी भून लेंगे। इस प्रकार डालने से Rajma ki sabji बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। प्याज और टमाटर को सॉफ्ट होने के लिए दो से तीन मिनट के लिए इसे हम ढक देंगे। तीन मिनट हो गया है, अब हम इसे खोल करके देखेंगे। प्याज और टमाटर सॉफ्ट हो गया है, अब हम इसमें मसाले डाल देंगे।
एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को पकाएँगे। सीटी निकल गया है। अब हम चेक करेंगे कि हमारा राजमा पका है कि नहीं। आप देख सकते हैं, पाँच सीटी लगा है और राजमा पक चुका है। यहाँ पर हमारा मसाला भुन गया है। अब हम इसमें बॉयल किया हुआ राजमा डाल देंगे और इसे मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। राजमा में ग्रेवी आप अपने अकॉर्डिंग गाढ़ा या पतला रख सकते हैं। कुछ धनिए पत्ते डाल देंगे। धनिए पत्ते डालने से राजमा का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और इसे मसाले में मिला लेंगे और दो तीन मिनट के लिए इसे ढक देंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से पक जाए। तीन मिनट हो गया है। अब हम इसे खोल करके देखेंगे। राजमा का सब्ज़ी बनकर तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा राजमा का सब्ज़ी बना है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। राजमा का सब्ज़ी चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। ऊपर से थोड़ा धनिए पत्ते से गार्निश कर लेंगे। उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।